ॐ गण गणपतये नमः। श्री गुरुदेव दत्त। नमस्कार मित्रों, Prophet six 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 channel में आपका स्वागत है। मित्रों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक खास यंत्र के बारे में बता रही हूँ, जिसके इस्तेमाल करने से दो अलग अलग फायदे या लाभ मिल सकते हैं। अगर कोई व्यक्ति को शराब की या अन्य किसी भी नशे की आदत लगी है और वह व्यक्ति अपने परिवार के लिए एक चिंता का विषय बन चुकी है या बन चुका है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए इस यंत्र का इस्तेमाल किया जा सकता है। इस यंत्र का दूसरा फायदा यह है कि अगर कोई व्यक्ति गरीबी के कारण पीड़ित है और उसे हरदम पैसे की कमतरता महसूस होती है और इसके वजह से उसको और उसके परिवार वालों को रोज़मर्रा के जीवन के लिए आवश्यक वस्तुएं जैसे कि रोटी, कपड़ा और मकान भी नहीं है, तो उसे इस यंत्र के धारण करने से कोई ना कोई रोज़गार आवश्यक मिलेगा या धन या सामग्री प्राप्त हो सकती है। इस यंत्र को बनाने के लिए किसी भी प्रकार के पूजा विधि की या मंत्र जाप की आवश्यकता नहीं है। इस यंत्र को कभी भी बनाया जा सकता है और आपको किसी भी प्रकार की खास मुहूर्त के इंतज़ार करने की आवश्यकता भी नहीं है। यंत्र बनाने और इस्तेमाल करने की विधि अत्यंत सरल और आसान है और इसका प्रयोग कोई भी व्यक्ति शराब से छुटकारा पाने के लिए या गरीबी दूर करने के लिए इस्तेमाल कर सकता है। अब वीडियो में बताए गए इस चित्र को आप ध्यान से देखिए। मैंने नमूने के तौर पर यह यंत्र एक सफ़ेद कागज़ पर बनाया है। आपको इस यंत्र को एक छोटे से सफ़ेद रंग के कपड़े पर काले रंग की स्याही से बनाना है। अब यह यंत्र देखिए मैंने कैसे बनाया है। आपको सफ़ेद रंग के कागज़ पर एक स्क्वायर निकालना है, उसमें नौ छोटे स्क्वायर निकालने हैं और उसमें जो अक्षर मैंने बन लिखे हैं वैसे ही आपको लिखना है।
यंत्र बनाने के बाद इस कपड़े को फोल्ड करके और उसको सिल के तावीज़ की तरह अपने गले में धारण करना है। ऐसा करने से शराब या नशे की लत या गरीबी से मुक्ति मिल सकती है। मित्रों, अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। प्रभु सबका कल्याण करेंगे।